चुनावी मौसम में एक के बाद एक उम्मीदवारों के नाम सामने आ रहे हैं और उम्मीदवार भी प्रचार कर रहे हैं ताकि आवाम सिम्मत हांसल किये जा सकें हर पार्टी उम्मीदवार घोशित कर रही है जिसमें बीजेपी भी शामल है बीजेपी जहां हर लोग सवाज सीट से उमीदवार घोशित कर रही है वहीं यूपी की मैनपुरी लोग सवाज सीट के उमीदवार को बीजेपी अब तक फैनल नहीं कर पाई है हालात ये हैं कि जो टिकट मिलने के उम्मीद पाले वैठे हैं उनकी धड़कने बढ़ रही है वहीं आला कमान तमाम नामों पर माथा पच्ची कर रहा है लेकिन मीडिया हलचल अंदर की खबर निकाल कर सामने लाया है जिसके मताबिक मैनपुरी में दो चेहरे ऐसे हैं जिन पर बीजेपी दाउन खेल सकती है इसके अलावा बाहरी सेलेबरिटी को भी चुनाओ लड़वाने के लिए विचार किया जा रहा है फिलहाल जिन दो चेहरों की हम बात कर रहे हैं उनमें पटियाली से बीजेपी विधायक ममतेश शाके का नाम सबसे आगे चल रहा है बताया जा रहा है कि ममतेश शाके पर बीजेपी मैनपुरी में दाउन लगा सकती है साथ ही पूरू इमीद वारों के अगर बात की जाए तो प्रेम सिंग शाके का नाम भी रेस में आगे है लेकिन मोहर किसके नाम पर लगेगी इसपस सस्पेंस लगातार बरकरार है बताया जा रहा है कि ममतेश शाके फिलहाल रेस में आगे है वहीं बात करें सपा की तो सपा ने मुलाइम सिंग का नाम घोशित कर दिया है कॉंगरिस ने मुलाइम सिंग के सामने अपने परत्याशी को न उतारने का फैसला लिया है ऐसे में बीजेपी और सपा के बीच कुड़ी टककर देखने को मिले ही वहीं सूत्रों के मुताबिक BJP वॉक ओवर भी कर सकती है जिससे मुलायम सिंग यादव निर्वेरोध चुने जा सकते हैं इसके पीछे वजह लोग सभा में पीएम मोधी की तारीफ बताई जा रही है जिसके तहट मुलायम सिंग ने कहा था कि वो मोधी को फिर से पीएम बनते देखना चाहते हैं सूत्रों की माने तो BJP के वॉक ओवर के फैसले से एक तीर से दो शिकार करने की जुगत है पहला येक मुलायम सिंग को निर्विरोजीत का तौफा दे कर सपा के यादव मतदाताओं की समवेदनाएं उन्हों शित्रों में पाने की कोशिश की जाए जहां से बसपा के प्रत्याशी मैदान में हो और दूसरा ये कि अगर कोशिशों के बावजूद किसी बज़े से बीजेपी को बौमत नहीं मिल सका तो मुलायम सिंग यादव के माध्यम से सपा कर सहीयोग लेकर सरकार बनाने की कोशिश की जाएगी फिलहाल बीजेपी की तरफ से कोई नाम फाइनल तो नहीं किया गया है और नहीं कोई फाइनल फैसला लिया गया है इसके चलते मैनपुरी बीजेपी इकाई की धड़करें बड़ी हुई है और हर नेता उमीद लगाए बैठा है कि शायद उनके नाम की घोश ना हो जाए फिलहाल ममतेश शाक्य और प्रैम सिंग शाक्य में से किसके नाम पर बीजेपी मोहर लगाएगी या वाक ओवर करेगी देखना दिल्चस्प होगा अगली अपडेट को जानने के लिए आप देखते रहे हैं मीडिया हलचल मैं पुरी से मीडिया हलचल के लिए विशेश समबात दाता और पिच्चन की रिपॉर्ट